नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे क्यों आखिरकार BitGet Bryce and classic Luna holders future crorepati future millionaire बन सकते हैं। डिटेल में देखेंगे क्या कुछ अपडेट्स है, क्या कुछ चल रहा है। तो शुरुआत करेंगे दोस्तों थोड़ा बहुत BABYDOGE COIN से। BABYDOGE COIN वालों आप लोगों के लिए कहीं ना कहीं अगर हम देखेंगे एक खुशखबरी भी है। अगर रिसेंटली कुछ अपडेट्स की देखेंगे तो BABYDOGE COIN की बात करेंगे। रिसेंटली दोस्तों BABYDOGE COIN 100 का सीरीज में आ गया था। मतलब अगर हम कॉइन मार्केट कैप पे देखेंगे जो BABYDOGE COIN का प्राइस बढ़ा तो इसके कारण इसका मार्केट कैप भी अचीव कर गया था दोस्तों। 93 इसका अगर हम देखेंगे रैंक पे आ गया था, जो कहीं ना कहीं अगर हम देखेंगे ये जो burning related updates continuously BABYDOGE COIN पे बढ़ रहा है एंड चल रहा है। पिछले दिनों हमें देखने मिला था 682 ट्रिलियन, अगर हम देखेंगे लास्ट 24 आवर में दोस्तों 127 ट्रिलियन BABYDOGE COIN को बर्नआउट कर दिया गया है। तो ये जो वैल्यूएशन है एंड ये जो रिसेंटली BABYDOGE COIN काफ़ी एक्टिव हो चुका है बर्निंग के मामले में, अगर इस तरीके से बर्निंग करता रहा तो BABYDOGE भी कहीं ना कहीं अगर हम देखेंगे कम्युनिटी में स्ट्रांग है एंड कहीं ना कहीं दूसरे प्रोजेक्ट्स के साथ जो हम कंपेयर करते हैं कि BABYDOGE COIN पीछे रह जाएगा, वो भी कहीं ना कहीं आगे जा सकता है। बट ये चीज़ें कंटिन्यू करना है एंड कंटिन्यू कर सकता है या नहीं उसके ऊपर डिटेल वीडियो चैनल पे है अवेलेबल है, आप जाके चेकआउट कर लेना। सो, जैसे कि मैं आपको बता रहा था, हम बात करेंगे दोस्तों BITGERT ब्राइस को लेके क्या कुछ अपडेट्स है, क्या कुछ चल रहा है एंड क्लासिक luna COIN को लेके क्या कुछ अपडेट्स है। अब सबसे पहले दोस्तों BITGERT ब्राइस की बात कर लेते हैं। BITGERT ब्राइस ने एक और मास्टर स्ट्रोक मूव, जैसे कि आप देख सकते हो, get ready go live for decentralised P to P market place. अब यहाँ पर क्या होने वाला है, क्या कुछ देखने मिलने वाला है। जैसे कि मैंने आपको बहुत सारे वीडियोस में बताया कि आप BITGERT ब्राइस का जो इकोसिस्टम है वो कहीं ना कहीं इसको मून पे लेके जाएगा। उसके पीछे का रीजन भी है। अगर आप देखोगे दोस्तों एप्पल आज का डेट का सबसे महंगा फोन दोस्तों एप्पल बेचता है एंड एप्पल के इकोसिस्टम में दोस्तों 4 से 5 प्रोडक्ट्स है। एप्पल का वॉच है, एप्पल का मोबाइल है, एप्पल का पैड है, एप्पल का वॉइस है, एप्पल का ईयरफोन है। ये जो कुछ चीज़ें हैं ये दोस्तों एक ब्रांड वैल्यू एंड अगर हम बात करेंगे इकोसिस्टम बिल्ड कर रहा है कि नहीं, लोगों को जो चाहिए वो हम इसी प्रोडक्ट के इसी कंपनी का देंगे। क्योंकि अगर हम बात करेंगे, आप जनरल एक चीज़ सोचो, एप्पल अगर अपना वॉच एप्पल वॉच नहीं देगा या फिर एप्पल अपना पीसी नहीं बेचेगा तो उसको दूसरा, उसके जो कस्टमर है वो दूसरा कंपनी का यूज़ करेंगे। उसी तरीके से यहाँ पर BITGERT ब्राइस अपने इकोसिस्टम को डेवलप कर रहा है एंड डेवलप करके ये चीज़ें यहाँ पर बनाने की कोशिश कर रहा है कि बाहर कहीं पर भी अगर आप हाथ मारोगे, मतलब crypto currency and crypto industry में चाहे जितने भी प्रोडक्ट्स है आप कहीं पर भी हाथ मारोगे आपको BITGERT ब्राइस के थ्रू जाना पड़ेगा या फिर BITGERT ब्राइस से ही जाना पड़ेगा। अब BITGERT ब्राइस ने दोस्तों रिसेंटली बहुत सारे मल्टी चेन पार्टनरशिप किए हैं, जिनमें से अगर हम देखेंगे मतलब हर एक जो भी अगर आप देखोगे ब्रिज फंक्शन से लेके दूसरे चेन से लेके इंटीग्रेशन से लेके इतना कुछ अगर हम देखेंगे दोस्तों यहाँ पर अभी BITGERT ब्राइस को कुछ मेजर अपडेट्स करने पड़ेंगे। और मेजर अपडेट्स में से लाइक अगर हम बात करेंगे tier 1 and tier 2 exchanges and जिनमें से दोस्तों one of the key point हो सकता है बाइनांस लिस्टिंग। एंड बाइनांस की लिस्टिंग ऑलरेडी मैंने आपको बताया कि इस टाइम बाइनांस की लिस्टिंग BITGERT ब्राइस के लिए पॉसिबल नहीं है, क्यों उसके पीछे का भी कुछ रीजन है, आगे नेक्स्ट वीडियो पे कभी बात करेंगे, ऑलरेडी इस बारे में बात भी कर चुके हैं। तो फिलहाल बाइनांस का लिस्टिंग का हाइप हम इसको नहीं डालेंगे एंड यहाँ पर नहीं लगाएंगे, बट दूसरे जो एक्सचेंजेस है ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों BITGERT ब्राइस के इकोसिस्टम को डेवलपमेंट करने के लिए, क्योंकि दोस्तों अगर हम बात करेंगे BITGERT ब्राइस ने अपने आप को पूरी तरीके से एक इकोसिस्टम में बिल्ड कर लिया है। रिसेंटली हमने एंड्रॉइड ऐप देखा, आईओएस ऐप की तैयारी चल रही है एंड अगर हम देखेंगे मार्केट प्लेस, इसके बाद आएंगे गेमिंग सेक्टर, मेटावर्स एंड बहुत सारे दूसरे प्रोडक्ट्स पे ऑब्वियसली BITGERT ब्राइस अपना अपने आप को यहाँ पर फुली तरीके से ग्रो करने की कोशिश कर रहा है, जो कहीं ना कहीं एक अल्टीमेट चेन जो बीआरसी चेन यहाँ पर बनके निकल सकता है। अगर बात करेंगे बीआरसी ट्वेंटी नेटवर्क जो कि फ्यूचर एडप्शन बहुत हाई लेवल का करवा सकते हैं इसका। अगर हम देखेंगे हर जगह BITGERT ब्राइस होगा तो ऑब्वियसली उसको यूज भी करना पड़ेगा, जिसके कारण BITGERT ब्राइस एक अल्टीमेट अगर हम बात करेंगे, अगर आप देखोगे आज की अपडेट में भी देखोगे आप कंटिन्यूसली पार्टनरशिप एंड बर्निंग। अब रिसेंटली दो, दो महीना पहले ही हमने देखा था कि BABYDOGE COIN ने अपना बायबैक एंड बर्निंग फीचर को यहाँ पर इंप्लीमेंट किया है एंड उसके बाद दो मंथ बाद BABYDOGE COIN ने यहाँ पर तगड़ा बर्निंग किया है। एंड आप समझो BABYDOGE COIN के पास कुछ यूटिलिटी फंक्शन है नहीं और इतना बर्निंग किया हुआ है, तो आप समझो BITGERT ब्राइस इसका कि इकोसिस्टम में हर कुछ आता है एंड जो रेवेन्यू कलेक्ट करने के मामले में बहुत बड़ा हो सकता है एंड कहीं ना कहीं अभी तक BITGERT ब्राइस का एक्सचेंज लिस्टिंग नहीं हुआ है, तो किस लेवल का ये बर्नआउट कर सकता है आने वाले दिनों में। इसमें दोस्तों कोई पचास सौ ट्रिलियन बर्निंग करना BITGERT ब्राइस के लिए कोई बड़ी बात नहीं होगी। फिलहाल के लिए बहुत छोटा छोटा मूव किया जा रहा है, बट बहुत जल्द शायद मुझे लगता है कि एक बहुत बड़ा झटका ये BITGERT ब्राइस हमें देने वाला है एंड बहुत बड़ा पंप एक आने वाला है। नेक्स्ट हम बात करेंगे दोस्तों LUNC coin को लेके क्या कुछ अपडेट्स है। अब रिसेंटली दोस्तों बहुत सारे वीडियोस पे मैंने आपको बताया कि LUNC coin का रीपैच एंड LUNC coin का जो डी एप्स का काम चल रहा है वो बहुत हाई लेवल का यहाँ पर इसको पोटेंशियल देने वाला है। एंड रिसेंटली अगर हम बात करेंगे दोस्तों अपने मीम्स टोकन की एंड अपने फेवरेट टोकन की, फ्लॉकी उन्होंने अच्छा खासा पंप दिया है एंड देने की कोशिश कर रहा है। बात करेंगे रिसेंटली शिबा इनु ने अच्छा परफॉर्मेंस दिया है। बात करेंगे उससे पहले BITGERT ब्राइस ने अच्छा परफॉर्मेंस दिया है, रिसेंटली अच्छा परफॉर्मेंस दिया है। बट अभी टाइम है दोस्तों अगर हम बात करेंगे कहीं ना कहीं LUNC coin का। अब LUNC coin बहुत दिनों से दबा दबा यहाँ पर रह रहा है, बहुत दिनों से ठंड पड़ा हुआ है एंड जैसे कि मैं आपको बता रहा था इस महीने का आखिरी में एक बहुत बड़ी बर्निंग अनाउंसमेंट आएगी सेवन बैच की। अगर हम बात करेंगे दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो Terraport to burn LUNC every transaction in increase on chain volume. इसका मतलब क्या है, टेरापोर्ट एक डिसेंट्रलाइज्ड ऐप है जो कि हम बात करेंगे एक डीईएक्स है जो कि दोस्तों टेरा luna क्लासिक चेन पे बिल्ट है एंड अपकमिंग डेज में यहाँ पर आज एक है, कल पाँच होंगे, उसके बाद दस होंगे, पचास, सौ, दो सौ, हज़ार, इस तरीके से धीरे धीरे बढ़ते जाएगा। जैसे ही ये क्वांटिटी बढ़ते जाएगा, अब मतलब आज दस पैसे का प्रॉफिट हमें प्रॉफिट नहीं दिखता, लेकिन जब दस पैसा करके हजारों जगह से दस पैसा कलेक्ट होगा तो वो कहीं ना कहीं ह्यूज लेवल का प्रॉफिट जनरेट करके देगा। तो उसी तरीके से यहाँ पर अगर हम बात करेंगे दोस्तों टेरापोर्ट जैसे दूसरे भी यहाँ पर प्रोडक्ट्स जो बिल्ट होने वाले हैं, दूसरे प्रोजेक्ट बिल्ट होने वाले हैं, ऑन चेन डेटा में यहाँ पर बर्निंग करवाएंगे आने वाले दिन पे, जो कहीं ना कहीं एक future potential classic luna coin का शो करता है।
आज के टाइम पे चाहे जो भी हो, एक बहुत जल्द शायद मुझे लगता है एक मासिव पंप ये जो कॉइन्स है इन सब में बहुत जल्द हमें देखने मिलेगा। इसी तरीके से अगर हम देखेंगे सिर्फ और सिर्फ हंड्रेड डी एक्स बिल्ट हो जाता है क्लासिक luna चेन पे, सिर्फ और सिर्फ हंड्रेड आज के डेट में एक है। वन टू टू ईयर में दोस्तों यहाँ पर हंड्रेड प्रोजेक्ट्स यहाँ पर डी एक्स बिल्ट होना क्लासिक luna चेन के ऊपर कोई बड़ी बात नहीं होगी, अगर चाहे एंड कोशिश करें तो वो भी हो सकता है। एंड अगर इस तरीके से काम करता है एंड हो जाता है तो अगर देखोगे ऑन चेन वॉल्यूम जो इसका बहुत हाईली लेवल का इंक्रीज हो जाएगा एंड बर्निंग भी इंक्रीज हो जाएगा। जो अगर हम बात करेंगे कुछ नहीं करते हुए भी कुछ ना कुछ यहाँ पर बर्निंग कर जाएंगे। एंड जो हाई लेवल का अगर आप देखोगे हंड्रेड डी एप्स पे अगर ये बर्निंग होने लगे तो ये जो सप्लाई है ये खत्म होते हुए देर नहीं लगेगा। तो मतलब हर एवरी ट्रांजेक्शन पे यहाँ पर बर्निंग होते जाएगा तो क्लासिक luna कॉइन का क्वांटिटी यहाँ पर देखते ही खत्म हो जाएगा एंड देखते ही प्राइस में हमें अच्छा खासा ग्रोथ भी देखने मिलेगा। एंड अगर हम बात करेंगे जो कुछ चल रहा है लाइक यूएसटीसी रिपेच एंड दूसरे जो कुछ चल रहा है वो कहीं ना कहीं एक अच्छी मूव भी हो सकती है अपकमिंग डेज के लिए। सो आज के वीडियो को दोस्तों यहीं पे क्लोज करते हैं, फिर एक नए वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।